नमस्कार, आज के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। SAIL RSP में प्लेटफॉर्म कारों और पुनर्निर्मित H B B O B S वैगनों का उद्घाटन। SAIL दिवस के अवसर पर राउरकेला इस्पात संयंत्र द्वारा 24 जनवरी को 5 किलोमीटर वॉक रन का आयोजन और SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र और मत्स्य विभाग उड़ीसा सरकार द्वारा मंदिरा जलाशय के पश्च जल में एक दशमलव चार आठ लाख छोटी मछलियां छोड़ी गई। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के ट्रैफिक एंड रॉट मटेरियल विभाग में 13 जनवरी को आयोजित एक समारोह में छह नई प्लेटफॉर्म कारों और एक पुनर्निर्मित H P B O B S wagon का उद्घाटन किया गया। मुख्य महाप्रबंधक T and R M Shri A K Behera ने समारोह की अध्यक्षता की और वैगनों को झंडी दिखाकर रवाना किया। इस अवसर पर विभाग के अन्य वरिष्ठ अधिकारी एवं कर्मचारी उपस्थित थे। RSP की बढ़ी हुई उत्पादन क्षमता की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एएमआर योजना के तहत मेसर्स एसडीडब्ल्यू कुल्टी से 100 टन प्लेटफॉर्म कारों की खरीद की गई थी। हालांकि एचबीबीओबीएस वैगन की मरम्मत घरेलू तौर पर की गई थी। पुनर्निर्मित वैगन की खरीद वर्ष 2007-8 में की गई थी। पुराने हो जाने के वजह से तथा मौसम के थपेड़ों के कारण वैगन की बॉडी खराब हो गई थी और स्पिलेज हो रहा था। पहली बार ओवरहॉलिंग एक बाहरी एजेंसी द्वारा की गई, लेकिन इस बार इलेक्ट्रोड, गैस आदि जैसे उपभोग्य सामग्रियों को छोड़कर उपलब्ध संसाधनों का उपयोग करके पूरी मरम्मत इन हाउस की गई। इस इन हाउस प्रयास से संयंत्र को काफ़ी बचत करने में मदद मिली है। इन वैगनों का उपयोग कच्चे माल जैसे कोयला, coke, sinter, LD slag, flue dust के परिवहन के लिए किया जाता है। उल्लेखनीय है कि RSP के पास तैयार, अर्ध तैयार उत्पादों, उप उत्पादों और कच्चे माल के परिवहन के लिए आंतरिक रोलिंग स्टॉक के रूप में चार सौ बयासी वैगनों का बेड़ा है। इन वैगनों में से एक सौ छिहत्तर प्लेटफॉर्म कार हैं और 101 H P B O B S wagon हैं। इन वैगनों का रखरखाव टी एंड आर एम विभाग के कैरेज एवं वैगन सेक्शन द्वारा किया जाता है। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र 24 जनवरी 2023 को SAIL स्थापना दिवस के अवसर पर SAIL परिवार के सदस्यों के लिए 5 किलोमीटर लंबा वॉक एंड रन कार्यक्रम आयोजित कर रहा है। वॉक रन को सुबह 8 बजे इस्पात स्टेडियम सेक्टर 6 से झंडी दिखाकर रवाना किया जाएगा। प्रतिभागी आयु वर्ग के अनुसार विभिन्न श्रेणियों में भाग ले सकते हैं। इस्पात शहर में रहने वाले इच्छुक SAIL परिवार के सदस्यों से अनुरोध है कि वे अपनी प्रविष्टियां प्रारूप में विधिवत भरें और अपने संबंधित विभागों के प्रमुख द्वारा प्रभारी महाप्रबंधक P H S and S W खेल विभाग Biju Patnaik hockey stadium sector 5 को 20 जनवरी 2023 को या इससे पहले भेजें। प्रतियोगिता राउरकेला और आसपास के सभी स्कूलों और कॉलेजों के लिए खुली है।
शैक्षिक संस्थानों के प्रमुखों की अपनी प्रविष्टियां उपयुक्त पते पर भेजनी होगी। RSP और शैक्षणिक संस्थान के सर्वश्रेष्ठ भाग लेने वाले विभाग को भी पुरस्कृत किया जाएगा। वॉक एंड रन इवेंट के तुरंत बाद पुरस्कार वितरण समारोह उसी स्थान पर आयोजित किया जाएगा। इन पुरस्कारों के अलावा सर्वश्रेष्ठ क्लॉकिंग वाले पुरुष और महिला प्रतिभागियों को बाद में कॉरपोरेट स्पोर्ट्स द्वारा नगद पुरस्कार जीतने का मौका मिलेगा, यदि वे सभी सेल इकाइयों के प्रतिभागियों के बीच वॉक रन को पूरा करने में सबसे अच्छा समय रखेंगे। आयोजन में सर्वश्रेष्ठ भाग लेने वाले विभाग और स्कूल को भी ट्रॉफी से सम्मानित किया जाएगा। प्रतिभागियों को 24 जनवरी को सुबह सात बजे शुरुआती स्थल पर कार्यक्रम के लिए रिपोर्ट करना अनिवार्य है। राउरकेला इस्पात संयंत्र और मत्स्य विभाग उड़ीसा सरकार द्वारा लाइन ग्राम में 11 जनवरी 2023 को आयोजित एक कार्यक्रम में मंदिरा जलाशय के पश्चिम जल में एक और बैच के तहत 1.48 लाख छोटी मछलियां छोड़ी गई। महाप्रबंधक सीएसआर सुश्री मुनमुन मिश्रा, सहायक महाप्रबंधक सीएसआर श्री टीबी टोप्पो, वरिष्ठ प्रबंधक सीएसआर श्री एएन पति, स्थानीय सरपंच एवं RSP के अन्य अधिकारी और कर्मचारी तथा बड़ी संख्या में ग्रामवासी इस अवसर पर उपस्थित थे। रोहू, कतला और मृगल मुख्य रूप से छोड़ी गई छोटी मछलियां की तीन अलग अलग किस्में थी। ग्रामीण स्तर पर मत्स्य योजना का संचालन प्राथमिक मछुआरा सरकारी समिति लाइंग राजगणपुर ब्लॉक द्वारा किया जाएगा, जिसका संगठन इस उद्देश्य के लिए किया गया है। उम्मीद है कि लाइंग ग्राम के 1000 परिवार इस योजना से लाभान्वित होंगे। मंदिरा जलाशय में छोटी छोटी मछलियों को छोड़ने का ये पांचवा बैच था। अब तक विभिन्न बैचों में जलाशय के विभिन्न स्थानों में 15 लाख रुपए मूल्य की करीबन 7 लाख छोटी छोटी मछलियां छोड़ी गई हैं, ताकि ग्रामीणों की नियमित आय में वृद्धि हो सके। मछलियों की परिपक्वता अवधि एक से दो वर्ष है। RSP अपनी सीएसआर गतिविधियों के तहत अपने पार्श्वांचल में रहने वाले लोगों की जीवन की गुणवत्ता में सुधार के लिए हर संभव प्रयास कर रहा है और उनकी आय को बढ़ाने इस संदर्भ में प्रमुख फोकल क्षेत्रों में से एक है। उल्लेखनीय है कि मंदिरा जलाशय के आसपास क्षेत्रों में रहने वाली बड़ी संख्या में ग्रामीणों की आय का मुख्य स्रोत मत्स्य पालन है। हिंदी समाचार कक्ष आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।